तो हलो नमस्ते अस्तार कुछ सश्यकार केम छो नाना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्दगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली मैं मैं हाँ पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गए मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा लगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक डाउन हुआ है जब ये लॉक डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं के बच्चे हैं और कुछ काम रिलेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि अब हमने कुछ वेजटिबल्स के लिए हमारे एक बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलमेडर दूर एक गाउ में बेजा राशिन खरीदने के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो के बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रह अब पास तो था उनके पास गारी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते वे उन्होंने अपना मास निकाल लिया तो पुलीस वालना काम से कि यह मास पेंड़ो और यह मास पेंड़ो तो उनको समझ में आ गया कि जो नह करना था उन्होंने किया आए उन्होंने ये कहानी बयान की और मैंने से कहा कि ये जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वही आपने किया और रहाइदी बेवकुफी की चीज़ की दिमाग से निकल गया है सोचा कि बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूं जो कि न नहीं आरी कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात गोर से सुनें। किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुख दाएक बात है। इस्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है। लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थॉट आ जाना, एक उसका स्यम खो देना, होब खो देना, वो उससे बुरी बात है। और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है, उसका दुख ना समझना, वो एंटी हुमन, एंटी इंसानियत है। जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है, उसके बात ये समझ में आ जाती है, कि हमने एतियात नहीं रखा, गल्दी हमसे हो गई। और जो नेगिटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं, वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे, ये गैरिंटी है। तो घर में रहो, परिवार के साथ रहो, परिवार के साथ बग गुजारो, ये सब किस के लिए? उनके लिए? नहीं, हम सब के लिए, नमाज पढ़ना है घर पे पड़ो, बुजा पाट करनी घर पे करो, बच्पर में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है, तो अगर पिवार के साथ जाना है, तो निकलो भाग, मनना तो एक दिन सब को है, लेकिन क्या कोई मनना चाहता है? ये यहां पर आके, ये बात चेंज कैसे हुई? इंडिया के आवाम को, इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो, स्टार्टिंग विद ये ओन फैमिली, तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता, तुम्हारे बुजर्ग, जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है, उनके साथ चुरुआत करोगे, अब आब बताओ, पुलीस का साथ देना, गवर्मेंट का साथ देना, या नहीं, अब वो लोग इस बात का जवाब दो, जो के गवर्मेंट की बात नहीं सुन रहे हैं, कि वो सही है, गलत है, करेक्ट है, रॉंग है, नेगिटिव सोच रहे हैं या पॉजिटिव सोच रहे हैं, अगर आपके आक्शन सही होते हैं, तो ये लॉकडाउन अभी तक पर डंडा नहीं मारते हैं, आपको क्या लग रहा है, किसने रोका है आपको राशन लेने में, जाओ ना, किसने रोका है, खाने पीने का सावा लेने जाओ, घर तुरंत आ जाओ, पास में जाओ, किसने रोका है, मास पहनो, कलवस पहनो, अकेले जाओ, गवर्मेंट ने ये करोना वायरिस नहीं हो бывает उनके परिवार को नहीं हो लेकिन उनको देखो थे वी ओठारे घंटे कृम कर है किस के लिए काम कर रहा है और अब वह भी आपको रोकने के लिए नहीं यह जोना वार्प को फैलने से रोकने के लीग कर रहे हैं कि ये बिमारी उंच नीच जातपात अमीर गरीब छोटा बड़ा कम उमर हम उमर बड़ी उमर कुछ नहीं देखती है आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है वो निभारें और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठें और वो भी आप नहीं निभारें मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूं जो घर के बार कभी नहीं निकलते थे जब से ये बोला गया है कि घर से बार मत निकलो उन्होंने निकलना शुरू करती है ख़वाल है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं पुलीस वाले अपनी जान को ख खाने पीने के लिए आप उनकी वी जान को खत्रे में डाल रहे हैं यह कमार है कि डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए नर्स आपकी जान बचाने के लिए और आपने उनके पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वह वह हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग इनके दिमाट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी जानते हैं कि परिवार गुजर जाने से बहतर है कि ये बिना खाए पिये ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग़ा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये विमारी पहली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के रिया आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वारिस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भाद वर वाप कि इतने भाद वर इतने तकत वर वर वाप कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उनकी अर्ति उठाओगे इतना जिगर है आपके क्यों आप यम्राज और मलक अलमौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इनन इल्ला है और राम नाम सकते है और ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते है इसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई न रहें आप रिसाइड करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि यह आगे न पहले और दूआ करो कि वो नौबत न आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई जाए बन्यवाद